नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि लैब में उपयोग की जाने वाली उपकरण के बारे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए चलते हैं। यह है कॉनिकल फ्लास्क, जिसको हिंदी में शंक्वाकार फ्लास्क या अनुमापन फ्लास्क या एक एर्लेनमेयर फ्लास्क के रूप में भी जाना जाता है। यह एक प्रकार का प्रयोगशाला फ्लास्क है जिसमें एक सपाट तल, एक शंक्वाकार शरीर और एक बेलनाकार गर्दन होती है। इसका उपयोग अनुमापन के लिए होता है। ज्ञात सांद्रता वाले विलयन से अज्ञात सांद्रता के विलयन को कॉनिकल फ्लास्क में निकाला जाता है। यह है बीकर जो एक कांच का बना हुआ पात्र होता है जो मग जैसा होता है, जिसका उपयोग प्रयोगशाला में प्रयोग करते समय किसी रसायन को रखने के काम आता है। यह है मेजरिंग सिलेंडर्स जो एक मापने वाला सिलेंडर है। इसको हिंदी में स्नातक सिलेंडर या मिश्रण सिलेंडर कहते हैं। यह प्रयोगशाला उपकरण का एक टुकड़ा है जो प्रयोगशाला में दैनिक कार्य के दौरान तरल पदार्थ, रसायन या समाधान की मात्रा को मापने के लिए उपयोग किया जाता है। इसको कहते हैं ब्यूरेट। यह एक लंबी अंशांकित ग्लास ट्यूब है जिसके निचले सिरे पर एक स्टॉपकॉक और स्टॉपकॉक के आउटलेट पर एक पतला केशिका ट्यूब होता है। ट्यूब से ब्यूरेट टिप तक तरल के प्रवाह को स्टॉपकॉक वाल्व द्वारा नियंत्रित किया जाता है। यह है ब्यूरेट स्टैंड, जिसे हिंदी में क्लैंप स्टैंड, रिंग स्टैंड या सपोर्ट स्टैंड भी कहा जाता है। इसका उपयोग ब्यूरेट को क्लैंप में फंसाकर रखा जाता है जिससे ब्यूरेट हिलता नहीं है। यह है वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क, जिसको मापने वाला फ्लास्क या स्नातक फ्लास्क भी कहा जाता है। यह एक प्रकार का प्रयोगशाला फ्लास्क है जिसे एक विशिष्ट तापमान पर एक सटीक विशिष्ट मात्रा रखने के लिए कैलिब्रेट किया जाता है। यह है पिपेट, जिसका उपयोग प्रयोगशाला में मिलीलीटर, एमएल, माइक्रोलीटर, एल की मात्रा में तरल की छोटी मात्रा को मापने या स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। पिपेट दो प्रकार के होते हैं, एक होता है वॉल्यूमेट्रिक पिपेट और दूसरा होता है सीरोलॉजिकल पिपेट। यह है फनल, इसका उपयोग किसी तरल पदार्थ को फ्लास्क में धीरे धीरे जोड़ने की अनुमति देते हैं।
ये है स्पेक्टुला जिसका उपयोग किसी पाउडर, दानेदार सामग्री और अन्य ठोस पदार्थों को मिलाने, उठाने और संभालने के साथ साथ तरल पदार्थ और अन्य गीले उत्पादों को हिलाने या मिलाने के लिए उपयोग किया जाता है। इसको कहते हैं ग्लास रॉड, जिसका उपयोग किसी रसायनों को मिलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ग्लास रॉड आमतौर पर ठोस कांच से बने होते हैं।
दोस्तों, आज का वीडियो यही तक और हम आगे की वीडियो में बताएंगे। तब तक के लिए नमस्कार। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दो। धन्यवाद।